वो देव वही सो जा वरना हंसता रह जाए।
तो भाई साहब देखो, देर से ही सही पर मैंने भाई Tummbad मूवी थिएटर में फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस किया है। एंड मैंने देर से इसलिए देखी थोड़ा सा क्योंकि यार ये मूवी अगले दिन IMAX screen पर लगने वाली थी। तो IMAX में देखो क्या है ना, उसका साउंड थोड़ा अच्छा होता है। बेसिकली डॉल्बी एटमॉस तो नहीं था, मतलब IMAX वाला लेवल का इन्हेंस तो नहीं किया था, लेकिन नॉर्मल थिएटर से भाई अच्छा लगता है। एंड वो एक्सपीरियंस भाई मुझे मिला भी। मैंने इतने टाइम जो इस मूवी का वेट किया थिएटर के लिए, भाई साहब वो मैं वर्ड्स में नहीं बताया जा सकता। तुम अगर देखो कहीं पे दिल्ली NCR के अगर तुम अंदर रहते हो तो दिल्ली के अंदर प्रिया सिनेमा में जो कि IMAX है वहाँ पर ये मूवी लगी हुई है। और DLF mall, mall of India Noida का, उसमें ये मूवी IMAX में लगी हुई है। तो अगर तुम लोग इन एरिया में रहते हो, कहीं पे भी आसपास है ये तुम्हारे, तो भाई तुम इस मूवी को IMAX में देखना। क्योंकि इसलिए नहीं कि यार ये मूवी इनहेंस है, वहाँ पे भाई साफ सीधा लिखा आएगा कि यार मूवी IMAX enhancement नहीं है, लेकिन नॉर्मल थिएटर से भाई तुम्हारा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा होने वाला है। क्योंकि वो भाई बारिश वाला जो मोमेंट है इसमें, जैसे हस्तर के भाई हमारे जंप स्केयर देखने के लिए मिलते हैं भाई, वो काफ़ी शानदार है। एटलीस्ट भाई कुछ मोमेंट्स तो ऐसे थे जैसे भाई मैंने मूवी पहले देखी हुई थी, लेकिन भाई उन्हें थिएटर में देखने के बाद कॉज ऑफ साउंड इफेक्ट भाई मेरी फटके चार हो गई थी। मतलब ऐसा भी नहीं कि भाई मैं बहुत ज़्यादा डर गया, बट एक होता है ना कि भाई तुम्हें कुछ सीन देख के तुम्हारे पूरे तन बदन में सिरसिरी सी चढ़ जाए, वो मोमेंट तो आया था भाई। तो या इस मूवी का भाई थिएटर एक्सपीरियंस इस लेवल का है अभी भी, जबकि हम सब ने भाई मूवी लगभग देखी हुई है पहले। एंड देखो जैसा कि मैंने प्रेडिक्ट किया था कि यार इस मूवी में एक पोस्ट क्रेडिट सीन जैसा हमें कुछ देखने के लिए मिलेगा, वो प्रॉपर पोस्ट क्रेडिट सीन तो नहीं था, मगर जैसा मैंने एज्यूम किया था कि हाँ हमें कुछ नरेशन सुनने के लिए मिल सकता है बिल्कुल बाहुबली 2 के जैसा, बिल्कुल वैसा ही हमें यहाँ पे पोस्ट क्रेडिट सीन से हमें पार्ट 2 के लिए टीज किया गया है। एंड उनका कंफर्मेशन भी लिख कर आता है कि हाँ पार्ट 2 is coming. And मैं इसके लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि खुद काफ़ी इंटरव्यूज़ में Sohum shah ने ये बात कंफर्म करी है कि उन्होंने पार्ट 2 की स्टोरी को क्रैक कर लिया है और वो इसका पार्ट 3 भी बनाने वाले हैं। तो एक में वो लोग पांडुरंगा की स्टोरी को कवर अप करने वाले हैं, जिसमें वो अमरता यानी कि इमॉर्टेलिटी पे को फाइंड करने पर होगी शायद, और उसमें शायद वो दादी की ओरिजिन स्टोरी भी हमें दिखाएं, यानी कि हमें पास्ट स्टोरी भी देखने के लिए मिलेगी कि दादी कैसे हस्तर से खजाना चुराने जाती थी। एंड इस मूवी का पार्ट 3 वो भाई इस मूवी का प्रीक्वल होगा, जो कि भाई एक बड़े प्रोडक्शन की मूवी होनी चाहिए, क्योंकि भाई उसमें हमें ये चीज़ दिखाई जाएगी कि विनायक के पूर्वजों ने वाड़े को कब बनाया, कैसे बनाया, उस टाइम क्या इवेंट्स हुए थे, क्या क्या हालात हुए, हस्तर कैसे उसके अंदर पहुंचा, हस्तर कौन है, कैसा है, ये उस मूर्ति से अलग क्यों दिखता है, या फिर ये इतना डिमोनिक एंटिटी क्यों दिखता है। तो इस सब से हमें जवाब मिलेंगे पार्ट 3 के अंदर। एंड तुम देखो काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं मेरे इस मूवी को लेकर, जो तुम मेरे पिछली वीडियोस में भी चेक कर सकते हो। बाकी मैं कुछ बता देता हूँ क्योंकि मुझे देखो बहुत ही लगता है कि यार शायद हस्तर जो है वो सदाशिव है, क्योंकि तुम्हें याद हो अगर सदाशिव जब मरा था तो फिर उसकी माँ उसे डॉक्टर के पास छोड़कर वाड़े में लेके गई थी। अब उसके मरने के बाद वो वाड़े में क्यों लेके गई है कुछ नहीं पता, शायद वो हस्तर से उसे टच करवा कर उसे अमर बनाना चाहती हो, बट शायद किसी तरीके से हस्तर ने ही सदाशिव की बॉडी को अडेप्ट कर लिया हो एंड वो आज भी विनायक का भाई वहाँ पर हस्तर बन के जी रहा है। क्योंकि जब विनायक की माँ वापस आती है तो भाई उसके चेहरे पे एक कट का निशान था जो कि कहाँ से आया किसी को नहीं पता। एंड स्टार्टिंग में हमें जिस मूर्ति को दिखा के भाई हस्तर से इंट्रोड्यूस किया जाता है वो मूर्ति भी भाई हमारे जो हस्तर गुफा के अंदर है, कोक के अंदर है, उससे मैच नहीं होती, क्योंकि जो कोक के अंदर है हस्तर वो थोड़ा सा भाई डिमोनिक एंटिटी दिखता है पूरा, और ये जो स्टैचू वाला था ये भाई थोड़ा गोलू मोलू सा था, मोटा सा, इसके सर पर कोई क्राउन नहीं है, लेकिन जो अंदर है उसके सर पर क्राउन है। तो थोड़ा सा शक मुझे ये भी होता है कि अरे हस्तर दोनों सेम है या अलग अलग हैं। और भी देखो ऐसे इस मूवी के देखने के बाद भाई मेरे बहुत सारे सवाल हैं जो मैं कभी कवर करूँगा जल्दी, अगर तुम चाहो तो बता देना। बट मूवी का एक्सपीरियंस भाई बहुत इंटरेस्टिंग है, तुम इससे और डिटेल चाहते हो तो मेरी तीनों वीडियोस इससे पहले देख लेना, तुम्हें बहुत सारी डिटेल मिल जाएगी। बाकी मैं इस मूवी के बारे में एक और वीडियो ज़रूर लाऊंगा अच्छी सी, तो बता देना अगर तुम लोग चाहते हो, वरना रहने देते हैं क्योंकि यार मेरे चैनल पर इतनी रीच नहीं आ रही है तो मुझे काम करने में भी ज़्यादा मज़ा नहीं आ रहा। तो चलो फिर भाई अभी ये मूवी लगी हुई है तो भाई तुम IMAX प्रिया या फिर यहाँ पर DLF mall जिसमें IMAX में ये मूवी लगी हुई है तो मिस मत करो भाई, ज़रूर जाके देखो। साउंड एक्सपीरियंस बहुत ख़तरनाक मिलने वाला है। एंड मैं तुम्हें देखो सीट भी सजेस्ट करूँगा, अगर तुम DLF में जाओ मॉल ऑफ इंडिया में, तो वहाँ पर F या फिर 0 इसमें से सीट लेना कोई सी भी, तो तुम्हारा भाई एक्सपीरियंस बहुत अच्छा होने वाला है। क्योंकि मैं भाई उसमें जब भी जाता हूँ तो मैं उसी में मिडल में सीट लेता हूँ, मोस्टली सीट नंबर 13, 14, 15, वो मुझे परफेक्ट सीट लगती है। और मुझे ये चीज़ देखो इसलिए भी पता है क्योंकि सेक्टर 18 मेरे घर से काफ़ी ज़्यादा पास है। तो चलो फिर जाओ ये मूवी देखो भाई, एंजॉय करो बिल्कुल भाई। ये मूवी सिर्फ मूवी नहीं भाई, एक्सपीरियंस देती है। बाकी चलो अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। चैनल पर 2 स्ट्राइक पड़ी हुई है तो भाई तुम लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि तीसरी स्ट्राइक आते ही पता नहीं भाई ये चैनल बचे ना बचे। बाकी डायरेक्ट बात करना चाहते हो तो Instagram पर फॉलो कर लेना। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। The bollyholic की तरफ से मैं हूँ आर्यन, बाय।
Go. You're still here. It's over. Go home.